स्वार्थ की वजह से लोगों को दूर हटते हुए देखा, संघर्षों में अपनों को साथ छोड़ते हुए देखा, परंतु एक अवस्था जो लगातार साथ में थी, एक प्रवृत्ति जो मन के भीतर उजागर थी, वो थी अपने भीतर के हौसले की उड़ान, वो थी भीतर की जिजीविषा जो अनंत तक समाहित रही। कर्क राशि के महानुभावों ने वर्ष 2023 में ऐसी ही परिभाषाओं को अपने साथ लगातार देखा, परंतु रुकना क्या होता है, थकना क्या होता है, ये बिल्कुल भी नहीं सीखा। भले ही आप नौकरी पेशा जीवन में हों चाहे व्यापारिक जीवन में, ये जो अद्भुत हौसले के साथ में चलना हुआ, जिसके साथ गतिमान रहे, लोगों ने कई बार आलोचनाओं के माध्यम से हमको शिकार बनाने का प्रयत्न किया, लोगों ने जितने रोड़े डालने थे वो प्रयत्न किया, परंतु हटना और रुकना हमारे शब्दकोश में था ही नहीं। इसी वजह से वर्ष 2024 में प्रवेश करते हुए यहाँ आप एक अलग और अद्भुत जज्बे के साथ में चल रहे हैं और हम यहाँ भावुकता प्रदान, चंद्रमा प्रदान कर्क राशि के महानुभावों के लिए जनवरी 2024 का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुए हैं। ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं की स्थितियां क्या क्या रही है, इसकी चर्चा करते हुए हम आगे बढ़ने का प्रयत्न करेंगे। चंद्रमा स्वराशि स्थान में 25, 26 एवं 27 जनवरी 2024 के साथ में रहने वाले होंगे। वहीं केतु पराक्रम में और राहु की स्थितियां यहाँ नवम भावस्थ क्रम के साथ में चलती हुई कर्क राशि के महानुभावों के लिए लाभेश एवं सुखेश शुक्र यहाँ एक तरह से मंगल राशि स्थान के साथ में रहने वाले होंगे। मंगल की स्थितियां जो कर्क राशि के महानुभावों के लिए योग कारक होती है वो सिक्स्थ हाउस की अप्रोच के साथ में चलती रहेगी पूरे ही महीने। बुध की स्थितियां 7 जनवरी के बाद से यहाँ शत्रु राशि स्थान यानी बृहस्पति के मूल त्रिकोण में प्रवेश करेंगी, जहाँ से बृहस्पति की दृष्टि भी मंगल बुध पर रहेगी। सूर्यदेव की स्थितियां भी धनेश होकर जो षष्ठ भावस्थ क्रम के साथ में है, इनकी अवस्था स्पष्ट रूपेण 15 जनवरी तक धनुराशि स्थान में और उसके बाद मकरस्थ प्रवेश कर जाएंगे, जहां से मकर संक्रांति जैसा पर्व भी रहेगा। 15 जनवरी वो तारीख। वहीं अष्टमी शनिदेव अष्टम भाव में, इसी वजह से आपको निरंतर तौर पर ढैया का क्रमबद्ध चरण चल रहा है। राहु की स्थितियां नवम भाव में यानी भाग्य भावस्थ क्रम के साथ में चलती हुई, तो वहीं देवगुरु बृहस्पति यहाँ मंगल राशि स्थान में यानी उत्तरोत्तर बलि केंद्र के साथ में निरंतर तौर पर गतिमान है। 31 दिसंबर 2023 से देवगुरु मार्गी हो चले हैं। चर्चा करते हैं प्रथम भाव की।
गौर करेंगे आप कि जो राहु का दृष्टि संबंध है वो प्रथम भाव के साथ में जुड़ा हुआ है। सूर्यदेव भी 15 जनवरी के बाद से प्रथम भावस्थ आधार को देखने वाले होंगे। इसी वजह से ठहराव की स्थितियों को आप अपने साथ में अभी भी लेकर चलिएगा। कुछ लोगों को जवाब देना है, परंतु अभी भी रुकने की आवश्यकता है। आप यहाँ अपने भीतर के आत्मविश्वास को पुनः इस महीने प्राप्त करने की चेष्टाओं में काफ़ी हद तक सफल होते चले जाएंगे। शुरुआती 15 दिन धीमे कहे जा सकते हैं, उसके बाद में आपका ओज एवं आपकी सोच का आधार काफ़ी हद तक मिश्रित होता चला जा रहा है। वो हम ही थे जिसने सफलता का एक क्रम देखा, वो हम ही हैं जिसने धीमापन भी देखा, परंतु दोनों में ही हम अविचलित भाव से चल रहे हैं। आप किसी इंटरव्यू की तरफ जाते हैं, बिना एक्सपेक्टेशंस के जाइएगा। आप व्यापारिक जीवन में किसी भी डिसाइसिव मीटिंग की तरफ जाते हैं, ओहदे वाले व्यक्ति से मिलने जा रहे हैं, तो वो भी इंसान ही है, भले ही किसी भी स्तर के साथ में पहुंचा हुआ हो। ये मनोभावना अपने भीतर आप बहुत अच्छे से कूटस्थ आधार पर लेकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। और ये बात स्मृतियों में रखने की आवश्यकता है कि आप व्यापारिक जीवन में जो अभी कार्य कर रहे हैं उसमें अवरोध शुरुआती तौर पर जो आ रहे हैं, अब रुख मोड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पूरी ही ऊर्जा के साथ में पुनः चलने की ज़रूरत है। यहाँ आपके लिए 15 से 31 जनवरी 2024 तक का समय भ्रम एवं भय के घेरों को हटाता चला जाएगा। हम क्या हैं वो परिभाषा लोगों के सामने निर्धारित करता चला जाएगा। आप अपनी जॉब के अप्रोच में लंबे समय से कोई भी कंसोलिडेटेड बेस जो नहीं देख रहे थे, लग रहा था कि आज हैं यहाँ कल नहीं, उस अवस्था से हटकर आप पुनः अपनी जीवन यात्रा को यहाँ शुमार करने वाले रहेंगे। द्वितीय भाव की यदि हम चर्चा करते हैं तो स्पष्ट रूपेण धनागमन में आपके साथ में यहाँ वृद्धि के प्रतिमान बहुत अच्छे से उजागर होकर चलते चले जा रहे हैं, इसमें कोई भी रुकावट नहीं। हालांकि जो यहाँ एक फ्लो में आप एक्सपोनेंशियल गेन देखना चाह रहे थे वो पोजीशन भले ही नहीं हो, परंतु ठहराव के साथ में यात्रा आगे बढ़ रही है। उसमें भी आप फाइनेंस संबंधी कामकाज में जुड़े हुए हैं, तब तो आपके लिए शुरुआती जो 15 दिन है और उसमें भी 7 से 14 जनवरी 2024 तक का समय है, वो अद्भुत से भी अद्भुत है। बुधादित्य बनने वाला होगा और वो भी धनेश के षष्ठ भाव के साथ में रहते हुए बनने वाला होगा। वो अवस्था आपके लिए अद्भुत कही जाएगी। वाणी व्यक्ति का पुरुषार्थ भी है, उसका प्रेजेंटेशन का बेस भी है और उस व्यक्ति की शालीनता को शब्दों के माध्यम से प्रस्तुत करने का आधार भी है। ऐसी अवस्थाओं में इस महीने आपको ठहराव के साथ में बारंबार निवेदन है चलना चाहिए। हम अपने शब्दों को पुनः जांच कर परख कर आगे बढ़ने वाले हों। शनिदेव की सातवीं दृष्टि यहाँ परिवार भाव पर है। आपने हमारे साथ में क्या किया, उन बातों का कोई भी आश्रय और आधार नहीं है। हम अभी क्या कर रहे हैं, हमने अगले के लिए क्या किया, किस समर्पित भाव से रहे, ये सोचने का समय अभी नहीं है। हम अपने कर्म के साथ में पूर्णतया यहाँ संलग्न रहें, इस बात को उजागर करने का समय है। ये जो अव्यवस्थाओं में भी व्यवस्थाएं पनप रही है, यही अभी जीवन का क्रम है। वहीं आपके लिए अटके हुए रुपए और पैसे की पुनः प्राप्ति के साथ में अभी भी थोड़ी सी देरी रह सकती है, परंतु हम अपनी विचारधारा को स्पष्ट तौर पर यहाँ आगे बढ़ाने का प्रयत्न ज़रूर करते चले जाएं। वहीं पराक्रम भाव की चर्चा करते हैं तो मुख्य रूपेण जब पराक्रम भाव में केतु हो और वो भी बुध के मूल त्रिकोण में हो, व्यक्ति की पहचान लोगों के मध्य जो धीरे धीरे बननी चाहिए कि वो क्या है, उसने किस तरह से कार्य किए हैं पहले भी, वो क्या कर सकता है, वो संभावनाएं आपका कर्म उजागर कर रहा है। वाणी के माध्यम से शब्दों को खर्च करके क्या हासिल करेंगे जब कर्म की ध्वनि इतनी बेहतर है। और वहीं पर जो आसक्ति विरक्ति की स्थितियां होती है, जो आप बारंबार भावुकता के साथ में चले, लोगों की मदद की, वो ठीक बात है, परंतु उनसे अपेक्षाएं रखी और वो सिफर सिद्ध हुई, वो गलत बात है। इसी वजह से आप यहाँ एक्सपेक्टेशन से खुद को डिटैच करके चलने वाले होंगे। आप यहाँ जज्बाती होकर अपने निर्णय के साथ में कोई भी परिवर्तन देखने वाले नहीं होंगे। जिन लोगों से पहले धोखा खाया अब वो पुनः सामने और कह रहे हैं कि जुड़ जाओ, किस वजह से जुड़ जाएं, क्या लीपापोती की वजह से जुड़ जाया जाए? ये क्लैरिटी अपने साथ में आप जरूर रखिएगा। जब व्यक्ति का पास्ट अप्रोच के साथ में बैकग्राउंड इस तरह का हो, जब व्यक्ति कॉन्स्पिरेसी का शिकार हो चुका हो, तो पुनः कहीं पर जुड़ने से पहले सोचे, भले मित्र हो, भाई हो या कोई भी अवस्था विशेष हो, वहां से आप बारंबार अपनी सोच को स्पष्ट करके चलने का प्रयत्न जरूर कीजिएगा। ये थर्ड हाउस की अटमोस्ट डेफिनेशन है और डिफाइंड डेफिनेशन है। यात्राओं में भले ही इस महीने इतनी सार्थकता नहीं मिले, भले ही उस तरह की वजह प्राप्त नहीं हो, परंतु यात्राओं की आवश्यकता है, क्योंकि हम लोगों से मुलाकात करते रहें, अपनी प्रेजेंस को एस्टेब्लिश करने की पूरी पूरी कोशिश करते चले जाएं। ये थर्ड हाउस की डेफिनेशन को अपने साथ में आप जरूर रखिएगा। चतुर्थ भाव की चर्चा, ये योगकारक स्थिति है, परंतु शुक्र मंगल राशि स्थान में है। इसी वजह से यहाँ फैशन टेक्नोलॉजी, डिजाइनिंग, इंटीरियर संबंधी कामकाज में आपके लिए बेहतरी है। रियल एस्टेट संबंधी कार्यों में अभी भी धीमापन रह सकता है। बृहस्पति भले ही सातवीं दृष्टि से यहाँ सुख भाव को देख रहे हो, परंतु सुखेश की स्थितियाँ इतनी बेहतर नहीं। जनता भाव के साथ में बृहस्पति की दृष्टि, जो महानुभाव राजनीतिक क्षेत्र के साथ में अपने हस्तक्षेप को बढ़ाकर चलते हैं, उनके लिए अद्भुत कही जा सकती है, परंतु दूसरे क्षेत्रों के साथ में स्लगिश प्रोसेस यहाँ पर बना हुआ है। इस एक बात की क्लैरिटी अपने साथ में आप रखिएगा। सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में समय बेहतर है। जॉब में फ्रस्ट्रेशन आई, उकताहट आई, सर्कमस्टांसेस की वजह से चेंजेस करने पड़े, अब हम सिचुएशनल बेसिस के साथ में खुद को नया नाम देना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, तो किस वजह से रुकेंगे, किस वजह से परेशान होंगे? ये क्रिस्टल क्लियर अप्रोच अपने साथ में आप डिफाइन करके ज़रूर चलिएगा। और नौकरी से व्यापार की तरफ आप अब कदम ताल करना चाहते हैं, ये समय सार्थकता के साथ में आपको सहयोग कर रहा है। जब मातृपक्ष के साथ में व्यक्ति का आशीर्वाद पूर्णतया मौजूद हो और वहां से हामी मिल जाए तो संघर्ष संघर्ष नहीं रह जाते, उसके मध्य से हर्ष जो निकल कर आता है वो ही कर्म की प्रतिध्वनि का अद्भुत संचार है।
और वही आशीर्वाद, वही ताकत और वही आभा आप यहाँ अपने भीतर तक संजोकर हृदयस्थ करके आगे बढ़ रहे हैं। और वहीं पंचम भाव में शुक्र है, जो महानुभाव स्टॉक मार्केट में जुड़े रहे। जनवरी 2023 से दिसंबर 2023 तक निरंतर संघर्ष किए, परिभाषाओं को पहचानने का कार्य किया, आगे बढ़ने का यथेष्ट प्रयत्न किया, थोड़ा बहुत आगे बढ़े भी, परंतु उसमें भी उलझने रही। परंतु अब जो पंचम के शुक्र शुरुआती अठारह दिनों के लिए हैं, वो अवस्थाओं को काफ़ी हद तक सुधार देते हैं। हालांकि ये बात ज़रूर है कि आपके लिए distraction driven approach continuous measures के साथ में रहने वाली होगी, परंतु उससे चिंता करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। हम अपनी क्लैरिटी को डिफाइन करके आगे बढ़ते चले जाएं। संतान पक्ष के साथ में कॉन्ट्राडिक्शंस रह सकते हैं, उनसे आपको थोड़ा सा एक तरह से व्यवहारिक पक्ष में समझ रखकर चलने का प्रयत्न करना चाहिए। जो महिलाएं संतान सुख की ओर अग्रसर हैं, सात से चौदह पंद्रह जनवरी तक ट्रैवल अवॉइड करना आपके लिए ज़्यादा बेहतर कहा जाएगा। ये स्पष्टता रेखांकित करके आप चलने का प्रयत्न ज़रूर कीजिएगा। वहीं हम यदि सिक्स्थ हाउस की तरफ बढ़ते हैं, आपसे करबद्ध निवेदन करेंगे कि इस महीने ऋण संबंधी स्थितियों से दूर रहें। किसी भी व्यक्ति को स्पष्ट जवाब देकर कहना है कि यहाँ तक व्यवस्था होगी वो अच्छा है, किसी और से लेकर यहाँ व्यवस्था कर देना और उलझते चले जाना, कहीं से क्या व्यवस्था कहीं से क्या अवस्था, वहाँ से मंगल व्यक्ति को काफ़ी हद तक उलझाते हैं। सिक्स्थ हाउस के साथ में मंगल की पोजीशन में व्यक्ति को ऋण संबंधी स्थितियों से बचना चाहिए। रक्त संबंधी विकार, त्वचा संबंधी रोग और साथ ही साथ में जो बोन्स और जॉइंट्स के स्टिफनेस लंबे समय से आपको डिस्टर्ब कर रही थी, उससे जितनी दूरी आप बनाकर रखेंगे उतनी ही बेहतरी स्वयं के लिए शुमार करते चले जाएंगे। ये क्लैरिटी आप डिनोट करके रखिएगा। सिक्स्थ हाउस की डेफिनेशन क्लियर है। शत्रु पक्ष बिल्कुल भी हावी नहीं है, परंतु तथाकथित जो भीतर के शत्रु हैं उसमें भी सबसे बड़ा भय, उसके निराकरण के लिए संभवतया खुद को ही प्रयत्न करने पड़ेंगे। उसमें भी कार्तिकेय उपासना आप निरंतर तौर पर करते चले जाएं। सेवन्थ हाउस की पोजीशन के साथ में डिस्कशन करते हैं तो जो सेकंड हाउस की लॉर्डशिप है वो सेवन्थ हाउस के साथ में है, आदर्श शत्रु राशि स्थान में, परंतु पुनः प्रथम भाव को देखते हुए अब गृहस्थ पक्ष का सहयोग आपके साथ में रहेगा। उलझनों के मध्य सुलझने का जो क्रम है, जब भीतरी आवरण के बिल्कुल आसपास के व्यक्ति से निकल कर आता है तो वो व्यक्ति को पुनः संचालित एवं संचारित भाव के साथ में बेहतरी देता है। यहाँ पर गृहस्थ पक्ष के साथ में किसी कामकाज की शुरुआत करनी है तो मार्च 2025 तक के ठहराव की नींव लगाकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा। यहाँ सोलर संबंधी कामकाज में अटमोस्ट पॉजिटिविटी के मेजर्स आपके लिए एस्टेब्लिश होते चले जाएंगे, इसमें कोई भी रुकावट एवं बाधा नहीं है। तो वहीं पर आपके लिए यहाँ अभी भी बिजनेस पार्टनरशिप में संभलने की ज़रूरत रहने वाली होगी। बिजनेस की पोजीशंस में आपका जो इवॉल्विंग प्रोसेस है, आगे बढ़ने की जो प्रक्रिया है, वो निरंतरता लेकर आ रही है।
अष्टम भाव की चर्चा करें तो अष्टमेश होकर शनिदेव अष्टम भावस्थ क्रम के साथ में मौजूद है। इसी वजह से रिसर्च संबंधी कामकाज में एकांत आपके मन के भीतर को नए सिरों के साथ में शुमार करके आगे बढ़ा रहा है। यहाँ आपके लिए एनालिटिक्स संबंधी कामकाज में बेटरमेंट की जो प्रिसाइज अप्रोच होती है वो रहने वाली होगी। जो महानुभाव यहाँ पर वीज़ा संबंधी इश्यूज के साथ में लंबे समय से देरी देख रहे थे, खुद के भीतर की जो व्यक्त स्थितियाँ आगे बढ़ने की थी उसको रुकावट में देख रहे थे, तब पुनः आपके लिए स्थिरता है। हुनर को अभी और परिपक्व होकर आगे बढ़ने का एक तरह से प्रवास आप देते चले जाइएगा। नवम भाव की चर्चा करें तो आपके लिए जो स्पिरिचुअलिटी की डिफाइंड अप्रोच होती है उसमें फियरफुल प्रोसेस रह सकते हैं, उससे आप पूर्णतया खुद को संभालिएगा। नाइन्थ हाउस के अप्रोच के साथ में ये कैलकुलेशन भी खुद के साथ में आप लेकर ज़रूर चलें कि छोटी छोटी बाधाओं के साथ में खुद को बारंबार डिस्टर्बेंसेस के साथ में बिल्कुल भी नहीं देखना है। खुद को यहाँ काफ़ी हद तक सार संभाल के साथ में आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। नाइन्थ हाउस की अप्रोच में एक और बात जो बारंबार सामने रहने वाली होगी वो ये है कि अपनी कार्यशैली में सैद्धांतिक तौर पर नवीनता को लेकर आने का प्रयत्न आप ज़रूर करते चले जाइएगा। यहाँ पर जो भी महानुभाव स्वयं को एक तरह से केमिकल संबंधी कामकाज में जोड़ना चाहते हैं और भाग्य के सहयोग को देखना चाहते हैं, आप जुड़ सकते हैं, परंतु भाग्य का सहयोग धीरे धीरे है। स्केप्टिकल अप्रोच से पूर्णतया आप बचिएगा। टेंथ हाउस की बात करते हैं तो देवगुरु बृहस्पति और मंगल का परिवर्तन है। इसी वजह से आपके लिए यहाँ फाइनेंस संबंधी इंस्टीट्यूशन, मेडिकल संबंधी कामकाज के साथ में आप लेक्चरर आदि हैं तो उस पोजीशंस के साथ में नयापन मिल सकता है। कोई भी चेंज की ऑफर और अपॉर्चुनिटी आपके सामने आती है, वो क्लिकिंग बेस आपको यहाँ अपना कर चलने की पूरी पूरी ज़रूरत खुद के लिए रहेगी। पिता के साथ में पुनः संवाद कौशल स्थापित हो रहा है। सोच में जो लंबे समय से रुग्णता गिरी हुई थी, हम कहाँ हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये जो प्रश्न बारंबार उठते हैं उससे मुक्त होकर अब आपकी यात्रा यहाँ स्पष्ट मार्ग आपके लिए निर्देशित एवं संप्रेषित करती चली जा रही है। आप यहाँ कोई भी हार्डवेयर संबंधी कामकाज, यहाँ आईटी फील्ड संबंधी कामकाज, यहाँ हैंडीक्राफ्ट संबंधी कामकाज में खुद को गतिमान करना चाहते हैं, आपके लिए तेज़ी देखते ही बनती है। वहीं प्रत्येक संघर्ष में भी मानसिक सुख आपके लिए मौजूद रहने वाला होगा। लाभ भाव की चर्चा करते हैं तो यहाँ इंट्यूशन की पॉजिटिविटी रहेगी, उसके साथ शुमार होकर गतिमान हुआ जा सकता है। सर्वांगीण लाभ ठीक ठाक तौर के ऊपर आपके लिए अग्रगामी होने वाली अवस्थाओं के साथ में चल रहे हैं। द्वादश भाव की चर्चा करते हैं तो यहाँ खर्चे धीरे धीरे नियंत्रण की अवस्थाओं को निर्मित कर रहे हैं। जो भी महानुभाव कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में काफ़ी हद तक उलझने देख रहे थे, उनके लिए भी सॉल्यूशन के अप्रोच अब धीरे धीरे डिफाइन होने वाली हो सकती है। हालांकि यहाँ पर जो विदेश संबंधी कार्य है उसमें वृद्धि तो है, परंतु जो छोटी-छोटी अवस्थाएं कई बार व्यक्ति को बाहरी तौर पर भय के साथ में लेकर चलती है, कैसे सेटल होंगे, किस तरह से आगे बढ़ेंगे, इन डेफिनेशंस को हटाएं, अभी जहां हैं उसको स्थिरवादी करने का प्रयत्न हम ज़रूर करें। ये मूल मंत्र अपने साथ में ज़रूर आप रखिएगा। तो ये था कर्क राशि के महानुभावों के लिए जनवरी 2024 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद एवं कोटिशः आभार।